Hey foodies, welcome to Kiran's cuisine kitchen. तो आज मैं बना रही हूँ moong dal mathri. अगर आपको मूंग दाल के वड़े बहुत ज़्यादा पसंद है तो गारंटी है कि आपको ये mathri भी पसंद आएगी। recipe स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, इस mathri को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे हरी मूंग दाल यूज़ करी है, छिलके वाली। तो मैंने मिक्सर जार में हाफ कप मूंग दाल को दो से तीन सेकंड के लिए चलाया, फिर से बंद किया, दो से तीन सेकंड के लिए चलाना है, फिर से बंद करना है और इस तरह दरदरा जो है आपको मूंग दाल को पीस लेना है। पीसने के बाद आपको कम से कम दो से तीन बार इसे धो लेना है और फिर एक कप पानी में इसे भिगो देना है। तो दो घंटे भिगोने के बाद ये देखिए इस तरह फूल गई है और आपको पानी जो है बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं डालना है, क्योंकि वो पानी जो होगा वो हम फेंकेंगे नहीं। तो एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ, देखिए इतना ही एक्स्ट्रा पानी है। तो ये जो पानी है मैंने निकाला नहीं है, हम इसे यूज़ कर लेंगे। तो अब मैं इसके अंदर डाल देती हूँ दो हरी मिर्च और हाफ इंच अदरक है जिसको मैंने कूट लिया है हमान दस्ते में। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ two tablespoon finely chopped coriander leaves, हरी धनिया पत्ती। यहाँ पे मेरे पास Liquid hing है वो मैं डाल रही हूँ, आप इसकी जगह हाफ टी स्पून डाल सकते हैं हींग, वन टीस्पून नमक। मैंने सूखा धनिया और जो सौंफ है वो वन वन टीस्पून लिया है और उसको मैंने हमान दस्ते में इस तरह देखिए कूट लिया है और इसमें हम डाल देते हैं ये। उसके बाद one tablespoon red chilli powder, one teaspoon जीरा, हाफ टी स्पून Haldi powder, 2.5 tbsp मैं इसमें डाल रही हूँ पीनट Oil, आप कोई भी Oil डाल सकते हैं। एक बार के लिए मैं इसके अंदर डाल रही हूँ एक कप गेहूं का आटा, ये भी मैंने हाफ कप डाला है और हाफ कप और डाल दिया और इसको हम मिक्स कर लेते हैं। इसके अंदर आटा हम ज़रूरत के अनुसार डालेंगे, मतलब हमें इसके अंदर पानी और नहीं डालना है। जितना दाल के अंदर पानी होगा, मॉइस्चर होगा, उसमें जितना आटा आएगा उतना ही हम इसके अंदर डालेंगे। तो अभी ये मुझे थोड़ा सा गीला लग रहा है तो मैं इसके अंदर हाफ कप गेहूं का आटा जो है और डाल रही हूँ। तो टोटल मैंने हाफ कप दाल ली थी जिसे भिगो दिया था मैंने एक कप पानी में, और 1.5 कप मैंने यहाँ पे गेहूं का आटा लिया है। तो अभी इसको अच्छे से हम मसल के लगा लेते हैं डो। तो ये देखिए हमारा जो डो है लग के रेडी है और ये मतलब सेमी हार्ड डो है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, बहुत ज़्यादा ये सॉफ्ट भी नहीं है। तो थोड़ा सा Oil लगा के इसे 10 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं।
आफ्टर टेन मिनट्स ये हमारा जो डो है वो बिल्कुल रेडी है तो इसकी हम जल्दी से mathri बनाएंगे। आप चाहे तो छोटे छोटे देखिए इस तरह जो है पेड़े बनाकर इसकी पूड़ियाँ बेल सकते हैं, बट मैं इसमें से एक बड़ा सा पोर्शन लेके एक बड़ी सी रोटी जो है बेलने वाली हूँ और उसे हम कट करेंगे ग्लास से ताकि जो सारी mathri है वो एक शेप की बने। तो इसको देखिए पहले आपको सूखे आटे में इस तरह कोट कर लेना है और सूखे आटे में आपको हार्डली इसे एक या दो बार ही कोट करना है, ज़्यादा आप आटा यूज़ नहीं करें। अगर आटा जो है एकदम सही लगता है तो आपको आ, सूखे आटे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बार-बार। और जैसे हम थेपला बनाते हैं मेथी का या फिर कोई भी लौकी का, उतना आपको इसे पतला बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेले। तो देखिए मैं इसको इस तरह बेल रही हूँ। अब मैंने यहाँ पे देखिए ग्लास ली है इसे कट करने के लिए और ग्लास को सूखे आटे से थोड़ा सा डस्ट कर ले ताकि ये इसके ऊपर चिपके नहीं। अगर आपके पास डिफरेंट शेप के कुकी कटर है तो वो आप यूज़ कर सकते हैं mathri बनाने के लिए। आप स्क्वायर या फिर ट्रायंगल शेप में भी इसे कट कर सकते हैं। तो ये जो एक्स्ट्रा डो है वो हम निकाल लेते हैं साइड में से। उसके बाद आप फोर्क या फिर नाइफ से इसके अंदर होल बना ले ताकि ये जो mathri है वो पूरियों की जैसे फूले नहीं जब हम इसे फ्राई करें, और ये काफ़ी क्रिस्पी कुरकुरी सी बनेगी। तो एक बार जो mathri है मैं आपको पास में से दिखाती हूँ इसकी थिकनेस मैंने कितनी रखी है। तो इस तरह देखिए आप जो सारी mathri है वो बना के रेडी कर ले और उसे प्लेट में जो है इस तरह रखते जाए। और आपको जो सबसे पहले mathri हम बना के रखेंगे वो लाइन वाइज ही रखनी है। जो सबसे पहले हमने बेली थी उसे हम फ्राई भी सबसे पहले करेंगे। तो सारी mathri देखिए इस तरह बना ले और फिर एक साथ ही फ्राई करेंगे। तो ये देखिए मैंने जो Oil है वो पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तो जैसे आप इसमें थोड़ा सा डो डाल के देखते और वो विद इन टू सेकेंड वो ऊपर आ जाता है, मतलब जो हमारा Oil है वो एकदम परफेक्ट गर्म है mathri फ्राई करने के लिए। तो एक बार के लिए आप इसमें 12 से 15 जो mathri जो है डाल सकते हैं। गैस का फ्लेम मैंने अभी हाई ही रखा है। जब आप mathri डालेंगे स्टार्टिंग में तब आपको गैस का फ्लेम हाई रखना है। तो एक एक करके जो mathri है वो डालते रहें। सारी mathri डालने के बाद आपको गैस का जो फ्लेम है वो मीडियम से थोड़ा सा मतलब ऊपर रखिएगा, क्योंकि अगर आपने मीडियम या फिर स्लो फ्लेम पे इसे फ्राई किया तो बहुत ज़्यादा तेल भी एब्जॉर्ब कर लेगा एंड टाइम भी बहुत ज़्यादा लगेगा इसे फ्राई होने में।
तो फ्रेंड्स, ये जो mathri की recipe आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको दाल के पकौड़े पसंद है ना, हंड्रेड एंड टेन परसेंट ये जो recipe है ना आपको पसंद आने वाली है। तो चिमटे से मैं जो है इसको पलट रही हूँ, आप चाहे तो करछी से भी इसे पलट सकते हैं। तो एक एक करके सारी mathri को हम देखिए पलट लेंगे। जब ये जो mathri है बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएगी तो इसके आजू बाजू में ये जो झाग आ रहे हैं ना, ये भी बहुत कम हो जाएंगे। तो बीच बीच में आपको क्या करना है, करछी से इसको जो है टर्न करते रहना है ताकि ये दोनों साइड से बहुत अच्छे से फ्राई हो। एक बैच को फ्राई होने में इजीली सात से आठ मिनट या फिर दस मिनट लग जाते हैं, डिपेंड करता है आपकी गैस के फ्लेम पे। तो ये देखिए बहुत अच्छे से जो है फ्राई हो गया है। इससे ज़्यादा आप इसे फ्राई नहीं करें, नहीं तो इसका जो कलर है वो बहुत ज़्यादा ब्राउन हो जाएगा और वो खाने में टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। तो इसे निकालने के बाद आप चाहे तो कोई छन्नी में रखें या फिर टिश्यू पेपर पे रखें। तो बाकी की बची हुई mathri भी हम इसी तरह फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारी moong dal mathri क्रिस्पी कुरकुरी सी बनके रेडी है। आप एक बार इसे बनाएंगे ना तो बार-बार आपका मन करेगा बनाने का। तो एक जो mathri है मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी बनती है। इस mathri को आप इजीली 25 डेज़ के लिए स्टोर करके रख सकते हैं एयरटाइट कंटेनर में बाहर ही, और आप इसे ट्रैवलिंग में भी लेके जा सकते हैं। अगर recipe अच्छी लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए और लाइक ज़रूर कीजिएगा। टाटा।